So we are dost, we are friends, and we help to each other. And
India के पास है ना तो वो दे रहे हैं, हमारे पास है क्या? हम तो सिर्फ नारे, वही आपके नारे के आपने बोला है, तो हम वैसे वाकई को नारे ही लगा सकते हैं और हमारे पास है क्या कि जो हम उनकी मदद करें।
कि हम इस वक्त ऐसी सिचुएशन में नहीं है कि हमारे पास कुछ इतना हो, क्योंकि हम तो एड ले रहे हैं, मांग रहे हैं।
Pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने अचानक फैसला किया कि वो तुर्की जाएंगे। अब pakistan तुर्की को पैसा तो दे नहीं सकता, इसीलिए pakistan ने सोचा कि चलिए मदद का दिखावा ही कर लेते हैं।
आपको ना दो बंदों का चेहरा कभी नहीं भूलता, जो एक मुश्किल वक्त में काम आए और जो मुश्किल वक्त में भाग जाए। ठीक है, तो इंडिया ने पहल कर दिया है।
Uh, the first uh, forty-eight hours up to seventy-two hours are very important for rescue operations, and Indian experts, uh, uh, search and rescue experts are now in the uh, field.
अब आप जरा इस तस्वीर को देखिए। इस तस्वीर में तुर्की की महिला भारतीय सेना की एक अफसर को चूमते हुए नजर आ रही है। इस तस्वीर ने सबका दिल जीत लिया है। यह तस्वीर दिखाती है कि भारतीय सेना बिना किसी भेदभाव के दुनिया के किसी भी हिस्से में मदद करने के लिए पहुंच जाती है।
और मेहरबानी करके सेकंड हैंड कपड़े नहीं भिजवाने। देखिए वो हमारे भाई हैं। कुरान करीम की आप आयत पढ़ लें, हुक्म पढ़ लें अल्लाह ताला का, नबी करीम की उस्वा हसना को देख लें कि वही चीज़ तजवीज़ करो अपने भाई के लिए जो खुद इस्तेमाल करते हो। लिहाजा कोई वहाँ पर सेकंड हैंड कपड़ा ना ले, वो ना कोई वहाँ पर एक्सेप्ट करेगा, ना हमें ये काम करना चाहिए। जो चाहे एक चीज़ दें लेकिन नई चीज़ दें।
इंडिया की तरफ से जहाज के जहाज भर के जा रहे हैं एड के।
इस पे pakistan के पीएम स्टेटमेंट देते हैं कि हम तुर्किया जो है विज़िट करने जाएंगे, लेकिन तुर्किया की तरफ से ये आता है कि अभी आप विज़िट करने ना आए, हम खुद मुसीबत में हैं, हम खुद परेशान हैं, हम आपको प्रोटोकॉल कैसे दे सकते हैं।
We really appreciate uh, uh, the sincere and uh, timely uh, help of India.
नमस्कार दोस्तों, Atmanirbhar Bharat Channel में आप सभी का स्वागत है। वीडियो को डायरेक्ट देखने के लिए स्क्रीन पर दिए गए टाइम तक आप इंट्रो को स्किप कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं आज की खबर की तरफ। तुर्की और सीरिया में आए भीषण भूकंप के चलते पंद्रह हजार से अधिक लोग मौत की नींद सो गए हैं। वहीं इस संकट की घड़ी में भारत सरकार ने तुर्की की ओर मदद का हाथ बढ़ाया है। भारत की तरफ से Operation dost के तहत इस अभियान को मानवीयता के आधार पर चलाया जा रहा है। भारत सरकार की तरफ से न केवल तुर्की को मेडिकल मदद मुहैया कराई जा रही है, बल्कि खुद एनडीआरएफ की तीन टीमों को राहत बचाव के लिए भेजा गया है। वहीं pakistan को दोस्त मानने वाला तुर्की शहबाज शरीफ सरकार की तरफ से मदद के नाम पर कुछ भी नहीं पाया है। हालांकि pakistan ने एक छोटी सी मदद की है जो इस वक्त तुर्की के लिए ऊंट के मुंह में जीरा के समान है। तुर्की हमेशा कश्मीर के मुद्दे पर pakistan का साथ देता आया है, लेकिन मदद भारत ने बढ़ चढ़ कर की है। बता दें कि कुछ दिन पहले ही तुर्की ने pakistan को लताड़ लगाते हुए कहा कि हमारे यहाँ आने की जरूरत नहीं है, हम बचाव और राहत कार्यों में व्यस्त हैं। भारतीय सेना ने लोगों की मदद के लिए आर्मी का फील्ड अस्पताल भी तुर्की के हेते शहर में सेट किया है। यहाँ पर भूकंप से चोटिल लोगों का इलाज किया जा रहा है। वहीं विदेश राज्य मंत्री ने कहा कि भारत तुर्की के लोगों की हर संभव मदद करने के लिए तैयार है। भारत की तरफ से चलाए जा रहे ऑपरेशन पर तुर्की के राजदूत फिरत सनेल ने कहा कि यह दिखाता है कि भारत और तुर्की के बीच दोस्ती है। Operation dost काफी अहम ऑपरेशन है। केंद्रीय मंत्री एस जयशंकर ने एन डी आर एफ द्वारा किए जा रहे रेस्क्यू ऑपरेशन का फोटो शेयर करते हुए जानकारी दी कि टीमें पहुंच गई है और बचाव कार्य में जुट गई है। भारत के द्वारा तुर्की को किए जा रहे Operation dost से पाकिस्तानी मीडिया को बड़ा झटका लगा है। आइए देखते हैं पाकिस्तानी जनता का क्या कहना है Operation dost के बारे में।
बेसिकली वो एक नेशन है तुर्की, ठीक है, और उनके जो सदर हैं वो इस वक्त अपनी कौम के दुख में शरीक हैं और उनके इदारे जो हैं वो अपने लोगों की हेल्प कर रहे हैं।
ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
वो उनके पास इतना टाइम नहीं है कि वो जो है ना कैंसिल इन्होंने नहीं किया, उनकी मसरूफियात की वजह से इनकी हिम्मत ही नहीं है कि वो वहाँ पे जाएं, या अखलाकी तौर पे बनता भी नहीं है, ठीक है, नंबर वन।
हाँ हाँ ठीक है।
नंबर दो, शहबाज शरीफ साहब ने वो ऊँट के मुंह में जो है ना ज़ीरा दिया है, और मैं बिल्कुल खुले अल्फाज में कहूँगा कि जिस तरह उन्होंने हेल्प की थी अर्थक्वेक में हमारी, जी बिल्कुल बहुत ज़्यादा उन्होंने बिलो the belt उन्होंने हमारी हेल्प की, अपने बंदे भेजे हैं माली तौर पर और जो है ना सामान की हैसियत में उन्होंने हमारी बहुत हेल्प की थी।
दो हज़ार पाँच में, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल
इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा जी हम अपनी काबीना की एक एक माह की तनख्वाह कटवाएंगे, नंबर वन। नंबर दो, इनके लिए हम फंड बनाएंगे, ये इनका पुराना तरीक़ेकार है, फंड बनाएंगे, ये कौम को दिला, हाँ ठीक है ना।
ठीक है। फंड तो ज़रूरत अभी है कि <laughs> फंड,
इस तरीके से मजाक नहीं बनाया जाता। जो कौमें हमारे साथ खड़ी हैं, हमारे दुख दर्द में खड़ी होती हैं, उनके साथ इस तरह का रवैया नहीं किया जाता।
ठीक है, ये चीज़ ठीक है।
उनको समझ है हमारी पॉलिसी, उनको समझ आ रही है कि इस टाइम कौन किस लेवल पे हमारी हेल्प कर रहा है और कर सकता है।
और इसके ऊपर उन्होंने स्टेटमेंट दी है कि दोस्त वो जो मुसीबत में काम है, प्रॉपर उन्होंने स्टेटमेंट यही अल्फाज थे अपनी उन्होंने लैंग्वेज में दिए हैं और इंडिया को मेंशन किया कि भाई इंडिया की तरफ से बड़ी हेल्प आ रही है।
जी कम जी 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 लोगों ने, तमाम ममालिक ने शुरू कर दिया है और बहुत अच्छे लेवल का जो अब देखें इंडिया की पॉलिसी, वो इस टाइम कितने बेहतरीन पॉलिसी पे है कि तुर्की हमेशा बिल्कुल हर फोरम पे हमारे हक़ में और इंडिया के वो ख़िलाफ़ बात चली जाती थी और बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड, ख़ासतौर पर कश्मीर और इसके अलावा भी मसाइल में बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड हम हाँ, लेकिन हम उस जैसे मुल्क को जब वक्त आया है उनकी हेल्प करने का तो इंडिया या एक्सेट्रा जो भी हैं वो हेल्प कर रहे हैं और हम पीछे हैं।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, ख़ास तौर पे कश्मीर तो इंडिया हेल्प
और हम सिर्फ ना सिर्फ पीछे हैं बल्कि हम मजाक बना रहे हैं। मैं तो इसको कहूँगा कि मजाक बना रहे हैं, उनके साथ मजाक कर रहे हैं हम, जिस तरीके हेल्प की बात कर रहे हैं।
ठीक हो गया। इंडिया ने प्रॉपर एक ऑपरेशन लॉन्च किया है, Operation dost के नाम से, मतलब कि भाई हम उनकी हेल्प कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा एक सौ छह टन के करीब उन्होंने जो है हेल्प तुर्की में भेजी है, सात टन के करीब उन्होंने वो भेजी है अपना Syria में, जिसके अंदर फूड भी है, मेडिसिन भी है, मुख्तलिफ चीज़ें, सिरिंज वगैरह हैं, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं।
बिल्कुल जो हाँ जी हाँ
क्या कहना चाहेंगे, मतलब एक गेस्चर ही अगर देना था तो थोड़ा बहुत दे के वो कर देते कि ठीक है हमने भाई इंडिया ने हेल्प कर दी। इतनी हेल्प करने का क्या मकसद है? रिलेशन बेहतर करना, इंसानियत या कोई और मकसद आपके ख्याल में?
देखें, इंडिया दुनिया की अब तीसरी चौथी बड़ी माशियत बन चुकी है और इंडिया अपना इन्फ्लो अपना इन्फ्लुएंस जो है वो दुनिया में बरकरार भी रखना चाहता है और वो बरकरार रख रहा है और नज़र भी आ रहा है।
ठीक है, पांचवी है वो कह रहे हैं कि तीसरी, ये जी
और pakistan इस मामले में हर दफ़ा जो है ना वो बैक फुट पे ही है और बैक फुट पे जाता जा रहा है।
ठीक हो गया। तो फिर हम जाते।
अदा करना चाहता हूँ जो इस वक्त पूरी तनदही से काम कर रहे हैं। और ये अभी ये एक लंबा सफ़र है, मैं अभी बताना चाहता हूँ, अभी तो चंद दिन गुजरे हैं, देखिए कि हर रोज़ अमवात बढ़ रही हैं। अभी चंद दिन पहले चंद सौ थे, आज बीस हज़ार से तजावज़ कर गई हैं अमवात, दोनों तुर्की में और वहाँ पे शाम में। तो अल्लाह ताला करे कि ये अमवात कम से कम हो, लेकिन जो इंसानी जो अक्ल ये बताती है कि तबाही बेतहाशा हुई है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि तुर्की के लिए <clears throat> जो इस वक्त जो हमने जो सामान जो डिस्पैच कर दिया है, चार सौ चौंतीस जो हमने भेजे हैं, ये बत्तीस टन भेजा है हमने सामान विंटराइज टेंट्स का। जो सिंगल प्लाई के जो टेंट्स हैं ये ये इतने ज़्यादा काम नहीं करेंगे, इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि सिंगल प्लाई का टेंट काम नहीं करेगा, खैमा वो विंटराइज होना चाहिए। वो हमने चार टन भेजे हैं, पाँच टन हमने आ, अपना ये ब्लैंकेट्स भेजे हैं, ड्राई राशन भेजा है। और इस तरह ये हमने यानी हुकूमत pakistan ने दस अरब रुपए का फंड मुख्तस किया, दस अरब रुपए का, जो कि सामान ख़रीद कर इंडिया में वो भिजवाएगा और सूबे जो है इंशाअल्लाह इसके अलावा अपना हिस्सा डालेंगे। इसी तरह मुखय्यर हज़रात, इस तरह ताजर हज़रात, सनतकार वो अपना हिस्सा डालेंगे। लेकिन वफाकी हुकूमत ने दस अरब रुपए का फ़ंड मुख्तस किया है, जो सामान ख़रीद कर, जिसमें ख़ैमे हैं, जिसमें कंबल हैं, जिसमें खुराक है, जिसमें कपड़े, और मेहरबानी करके सेकंड हैंड कपड़े नहीं भिजवाने। देखिए वो हमारे भाई हैं, कुरान करीम की आप आयत पढ़ लें, हुक्म पढ़ लें अल्लाह ताला का, नबी करीम की उस्वा हसना को देख लें कि वही चीज़ तजवीज़ करो अपने भाई के लिए जो ख़ुद इस्तेमाल करते हो। लिहाजा कोई वहाँ पर सेकंड हैंड कपड़ा ना ले, वो ना कोई वहाँ पर एक्सेप्ट करेगा, ना हमें ये काम करना चाहिए। जो चाहे एक चीज़ दें लेकिन नई चीज़ दें ताकि वो तुर्क भाई और बहन देखकर खुश हों और आपके लिए आप लिए दुआ करें।